Hello friends, कैसे हैं ? इस वीडियो में हम बात करेंगे टंग टाई के बारे में टंग टाई क्या होता है थोड़ा से इसको अम समझेंगे क्या इससे problem होती है और treatment इसके लिए क्या दिया जाता है इसको हम समझेंगे अगर जैनल में नए है या पहली बार visit कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है रेड बटन को क्लिक करके और बेल आइकन को क्लिक कर लेंगे तो ऐसे ही informative वीडियो की notification आपको मिलती रहेगे चलिएक शुरू करते हैं मैं वो डॉक्तर हरिशंकर सोनी और आप देख रहे हैं Easy Dentistry समझते हैं Tong Time जिसको हम बोलते हैं Medical Term में Ankyloglasia जीव से Related Disorder है ये Congenital Disorder है मतलब की Ad Birth होता है जन के साथ ही ये बच्चों में होता है और बहुत Common Problem ये है इंडिया में 9-10 Million जो नए cases होते हैं Ankyloglasia के हर साल इसमें होता क्या है थोड़ा सा हम इसको समझ लेते हैं Ankyloglasia में जो हमारा Freedom Attachment है उसका Problem होता है समझते हैं Easy करके देखे जो आपका Folds होते हैं मुह में हमारे अलग-अलग Folds होते हैं उनके नाम जहां पर वो Locate होते हैं उसके हिसाब से दिया जाता है जैसे Easy करने के लिए सामने एक Fold होता है उसको हम बोलते है Labial Freedom जो Fold होता है उसको हम Freedom बोलते हैं और जहां होता है उसका नाम जहता है जो सामने होता है उसको Labial Freedom Feel कैसे कर सकते हैं जो आपकी Tong है उसको आप उपर लगाएंगे एसा जो आप Fold दिखता है ऊपर करते है तो भी दिखता है उसको हम बोलते हैं Freedom ऐसे बहुत सारे Freedom होते हैं यह Labial Freedom ऐसे अंदर भी होते हैं Buccal Freedom इधर साइट जो होते हैं अंदर की तरफ और जो अंदर होता है जीव के पाल उसको हम बोलते हैं Lingual Freedom तो यह इसका problem है, देखें, यहाँ पर जो attach होता है, जो हमारे मुझ के floor को tongue से, jeep से जोडने का काम करता है, उसको हम बोलते है lingual freedom, तो इसका proper attachment होता है, जैसे आप देख रहे हैं, पीछे की तरफ यह attach होता है, अब अगर यह आगे attach होते जाए हमारी jeep में, तो जितना आगे attach इसमें problem होगी, देखें, यहाँ पर पीछे attach है, ऐसे अगर यह आगे आते जाए, यहाँ पर हो जाए, तो restricted हो जाएगा, और अगर यह यहाँ पर toe से touch हो जाए, तो बिल्कुल ही restricted हो जाएगा, जो movements है, tongue का, आपको जिसे मैं दिखा भी रहा हूँ, जब यह lingual freedom का attachment proper नहीं होता है, movements restricted होते हैं हमारी tongue के, इसको ही हम बोलते है, tongue type या ankyloglossia, चलिए, अब समझते हैं, इससे problem क्या होती है, देखे, अगर यह normal से थोड़ा सा जादा है, mild है, जिसकी जो position है, थोड़ी से आगे है, तो बहुत ज़्यादा problem नहीं होती है, और diagnosis की बात करें, तो समझ भी नहीं आएगा, हम diagnose भी नहीं कर पाते हैं, normal ही वह आपको लगेगा, लेकिन जब बहुत ज़्यादा हो जाता है, आगे अगर touch है, तो हमें problem होती है, जो बच्चे है, breastfeeding, दूद पीने में उनको problem होती है, निगलने में आपको problem होगी, swelling जब आप निगलते हैं, तो आपको problem होगी, बोलने में problem होगी, और ज़्यादा तर जो ऐसे words हैं, जो हम उपर तालू में लगा कर बोलते हैं, यहाँ पर हमारी jeep touch होती है, वो words हम properly नहीं बोल पाते हैं, क्योंकि movement restricted है, tongue उपर नहीं जाता है, इसके बाद oral hygiene की problem होती है, क्योंकि जो jeep है, पूरा move नहीं कर पा रहे हैं, तो jeep का एक काम है, जैसे मैंने आपको बता है, clean करने का भी होता है, tongue पूरे मुह में move करती है, और दात को clean करती है, जहां पर कुछ फ़सा है, clean करेगा, तो oral hygiene भी अच्छे से maintain नहीं हो पाती है, इसके कारण, इसके बाद crowding का problem होता है, crowding मतलब आले तिर्चे दात होने का भी problem होता है, अब ये कैसे होता है, जहां normal position होती है हमारी jeep की, जो हमारे उपर वाला तालू है, pellet है, तो जो pellet का shape बनता है, वो U shape का होता है, normal, तो हमारे दात properly arranged रहते हैं, लेकिन जो tongue tie होता है, जिस भी patient में, उनमें V shape का आर्ज जादा तर देखा जाता है, V shape का आर्ज बन जाता है, तो जो दात है, crowded होने लगते हैं, आड़े तिर्चे इसके कारण होने लगते हैं, अब ब speech therapy दी जाती है, और इसको ठीक करने का try किया जाता है, और अगर ये जादा है, तो next treatment जो है, बहुत common treatment है, इसको हम बोलते हैं, free neck tommy, जो हमारे lingual freedom के हमने बात की, जो attachment है, जिसके कारण ये problem होता है, उसको निकालना होता है, इसको हम बोलते है, lingual free neck tommy, और generally ये किया जात आफ को सुनकर दिया जाता है, एनस्थाइस कर दिया जाता है, injection दे कर, और उसके बाद जो tongue tie है, और जो freedom है, जो attachment है, जिसके कारण problem है, उसको cut कर दिया जाता है, एक level तक, normal level तक उसको cut कर दिया जाता है, और फिर speech therapy, जब cut हो जाता है, जब therapy दे जाती है, धीरे-दीरे आदत डलवाई जाती है कि कैसे आपको बोलना है क्योंकि काफी समय से treatment नहीं हुआ है और वैसे ही आदत होती है तो धीरे-धीरे करके फिर ठीक होने लगता है जो movements है normal हो जाते है तो lingual frenectomies के लिए की जाती है ठीक किया जा सकता है इसको तो यह थी कुछ information tongue tie and callioglassia के बारे में hopefully आपके लिए helpful रहा होगा अगर आपको भी है या किसी को जानते है जिनको है तो easily उनका treatment कराया जा सकता है treatment करा सकते है चलिए इस वीडियो में इतना ही चल्दी मिलेंगे next वीडियो में एक और ने टॉपी के साथ thanks for watching